हेलो एवरीवन, हाय दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करता हूं आपका डेवलपिंग सक्सेस यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट पार्थ। आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को मस्ती के साथ। और आज की क्लास दोस्तों ग्रामर की नहीं है। जी हाँ, एग्जैक्टली, यदि आप सुन रहे हैं कि आज की क्लास ग्रामर की नहीं है तो आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। हम आज की क्लास में कुछ ऐसा करने वाले हैं जो कि आपके लिए एग्जाम ओरिएंटेड है, नंबर वन, और जिसकी डिमांड मेरे पास बहुत आई है कि सर आप प्लीज ये करवाइए। तो जल्दी से एक बार गैस करके बताइए कि आज मैं आपको क्या करवाने वाला हूं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। यदि गैस कर लिया तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या होना चाहिए, और वैसे मैं आपको रिवील कर देता हूं दोस्तों, आज की क्लास में हम करेंगे एक बहुत ही सुंदर सा प्यारा सा शॉर्ट पैसेज। यहां इस पैसेज को आप कॉम्प्रिहेंशन भी बोलते हैं। ये हम सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे एग्जाम में जो पैसेज आती हैं उसमें मोस्ट ऑफ the students उसको देखते ही छोड़ देते हैं कि यार रीडिंग हम पे नहीं होती, या रीडिंग हो जाती है तो हम पे क्वेश्चंस के आंसर्स नहीं छांटे जाते। तो इसकी प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है और हम लोग यहां इधर इस चैनल पे इसकी प्रैक्टिस जरूर करेंगे। तो आज करेंगे दोस्तों one of the most beautiful passage comprehension. मैं आपको समय दूंगा पढ़ने के लिए, लेकिन पढ़ने का समय मैं यहां ऐसे नहीं दूंगा। मैं आपको पैसेज दिखाऊंगा, आप वीडियो को पॉज कर देंगे और पॉज करने के बाद आप उसे कुछ देर तक पढ़ेंगे, ठीक है। पढ़ने के बाद आपको फिर मैं आंसर रिवील करूंगा, सॉरी क्वेश्चंस रिवील करूंगा, क्वेश्चन दिखाऊंगा। आप क्वेश्चन के आंसर पहले खुद से छांटने की कोशिश करेंगे, फिर आप वीडियो से मैच करेंगे। मैं आशा करता हूं कि आपको मेरी बात गुमराह नहीं कर रही होगी, आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी और आप अच्छे से उसे फॉलो भी करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ सेशन को शेयर कर दीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। तो मस्ती के साथ मैं रिवील करूंगा पैसेज आपके सामने। बैठ जाइए इत्मीनान के साथ और देखेंगे हर एक लाइन को मस्ती के संग मेरे साथ पढ़ेंगे। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आज का है टॉपिक हमारा। मैं आशा करता हूं कि सबको विजिबल होगा। ये सिंपल सा पैसेज है, आपके लिए कलर्स यूज किए गए हैं इसमें, जिससे कि किसी को प्रॉब्लम ना हो, चाहे कुछ फ्रेजेस हैं, कुछ वोकैबुलरी है, कुछ अच्छा और यूनिक करने की कोशिश की गई है, केवल ब्लैक कलर का यूज नहीं किया गया, ठीक है। तो चलो मैं एक बार पढ़ देता हूं, एक बार आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं इसमें और आप इस पैसेज को अपने साथ पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैं आपके लिए बाकी एक बार पढ़ देता हूं ये। तो भाई यहां पे राइटर ने लिखा it seems to me that, मुझे ऐसा लगता है। It seems आप जानते हैं, it seems का मतलब होता है ऐसा लगना, ऐसा प्रतीत होना। It seems to me, मुझे ऐसा प्रतीत होता है दैट के we can not learn too early, हम बहुत जल्दी नहीं सीख सकते हैं। We can not learn, हम नहीं सीख सकते हैं टू अर्ली, बहुत जल्दी, इन लाइफ, लाइफ में, टू रेस्पेक्ट, रेस्पेक्ट करना, द प्राइवेसी ऑफ इंडिविजुअल, हर एक इंडिविजुअल व्यक्ति की व्यक्तिगत किसी व्यक्ति की, इंडिविजुअल व्यक्ति की व्यक्तिगत रूप में उसकी को रेस्पेक्ट देना। क्या कहना चाह रहा राइटर? राइटर ने कहा कि हम जब बहुत छोटे होते हैं तो हम ये नहीं जानते हैं कि हर एक इंसान की एक प्राइवेसी होती है और हम उस प्राइवेसी को भंग कर देते हैं। क्यों? क्योंकि हम जानते ही नहीं है प्राइवेसी क्या होती है। हर एक इंडिविजुअल, हर एक व्यक्तिगत तौर पे व्यक्ति की प्राइवेसी होती है जो वो शेयर करना नहीं चाहता किसी से, राइट? वो अपने साथ रखना चाहता है या फिर कुछ ही लोगों के संग शेयर करता है, लेकिन हम बचपन में नहीं जानते और हम घुस मारते हैं। वही राइटर ने कहा it seems to me that we can not learn too early, हम नहीं सीख सकते हैं बहुत जल्दी लाइफ में रेस्पेक्ट करना प्राइवेसी को हर एक इंडिविजुअल व्यक्ति की। When my daughter began to write her memories, जब मेरी बेटी ने, when my daughter, जब मेरी बेटी ने स्टार्ट किया, बिगिन किया टू राइट लिखना, हर मेमोरीज, अपनी मेमोरीज को लिखना स्टार्ट किया at the age of 4, जब वो 4 साल की थी, I decided, तो मैंने डिसाइड किया that she must have a place to keep, कि उसके पास एक प्लेस होना चाहिए रखने के लिए डैम, उन्हें। डैम का मतलब यहां पे डैम किसके लिए आया है? मेमोरीज को। राइटर ने कहा कि यार हर एक इंसान नहीं जानता कि प्राइवेसी कैसे रखी जाती है, लेकिन जब मेरी बेटी, खुद की बेटी 4 साल की थी, तो मुझे लगा कि यार एक, एक प्लेस होना चाहिए उसके लिए जहां वो अपनी चीजों को सीक्रेसी में रख सके, जहां उसको विश्वास हो सके कि यहां इसकी चीजों को कोई नहीं पढ़ेगा। Them if only a section of bureau drawer, हो सकता है, if only का मतलब हो सकता है, हो सकता है कि a section of bureau drawer, एक ऐसी ड्रॉअर जो कि थोड़ी सीक्रेट हो, ब्यूरो का मतलब सीक्रेट, जहां कोई ना ताका झांकी करे, या फिर और एज it happened, यदि ऐसा हुआ तो a box with a key, या फिर एक ऐसा बॉक्स होना चाहिए जो कि की के साथ हो, जो बॉक्स मेरी बेटी के पास हो और उसकी चाबी उसके पास हो, जिसको वो लगा के आराम से रख सके कि हाँ इस बॉक्स को कोई नहीं देखेगा और यहां मेरा सामान सेफ रहेगा, मेरी मेमोरी सेफ रहेगी। I remember, मुझे याद है, I remembered the agonies. दोस्तों एगनीज का मतलब होता है पीड़ा, आपको जो पीड़ा होती है आपके मन में, आपको जो दर्द है वो एगनीज है। I remember the agonies, मुझे वो पीड़ा याद है ऑफ my own childhood, मेरे खुद के बचपन की। When my sister discovered, जब मेरी बहन ने खोज लिया, I was writing poems, मैं पोएम लिख रहा था, and began to tease me, और मुझे चिढ़ाना चालू कर दिया, बाय चैंटिंग देम, उनको बोल बोल के, इन पब्लिक, पब्लिक में। I tried desperately, मैंने बहुत कोशिश की, बहुत डेस्परेटली का मतलब क्या होता है, बहुत ज्यादा ही कोशिश की, हृदय से कोशिश की, टू हाइड द नोटबुक, कि मैं नोटबुक को छुपा सकूं, ऑफ पोएम्स की। No place in the house, लेकिन घर में कोई भी स्थान ऐसा नहीं था, सीम्ड सिक्योर, जो मुझे सिक्योर दिखाई दे। फॉर अ वाइल, क्षण भर के लिए, I carried it around in the right leg of my trousers. कुछ समय के लिए तो मैंने ऐसा किया कि मैंने अपने दाएं दाएं पैर की जो मेरा राइट लेग था उसका जो ट्राउजर था उस ट्राउजर में मैंने वो किताब रख दी।
राइटर ने कहा no place in the house seemed secure, घर में कोई भी स्थान ऐसा नहीं था जो मुझे सिक्योर दिखाई दे। कुछ क्षण के लिए आई कैरिड इट अराउंड, मैंने उसको ले गया in the right leg of my trousers, मेरे ट्राउजर्स की राइट लेग में, अंटिल द इलास्टिक ब्रोक, जब तक कि वो इलास्टिक फट नहीं गया, टूट नहीं गया, and the book fell out, और बुक जो है वो गिर गई at the feet of enemy, शत्रु के पैरों में। शत्रु मतलब मेरी बहन, क्योंकि उस समय मेरी बहन जो है वो उस बुक को पाना चाहती थी कि इसने लिखा क्या है, लेकिन मैंने उसको ट्राउजर के अंदर छुपा लिया। लेकिन ट्राउजर भाई छोटा सा था और बुक बड़ी सी थी, और इस कारण से वो बुक जो है वो ट्राउजर में नहीं फंस पाई, ट्राउजर का लास्टिक जो है वो टूट गया और बुक गिर गई उसके पैरों। This is what the writer has told. इससे हमें एक बात समझ में आई कि दोस्तों सीक्रेसी जो होती है ना वो कितनी इंपॉर्टेंट होती है, वो चाहे आपकी हो, मेरी हो, आपके घर वालों की हो, आपकी दोस्तों की हो, किसी की भी हो, सबकी लाइफ का अपना अपना हिस्सा होता है और अपना एक पास्ट होता है। वो कहीं उसको सिक्योर रखना चाहता है, वो चाहता है कि जब तक ये सब चीजें मेरे साथ हैं मैं इनको रख पाऊं जब तक मैं रख सकता हूं। तो हम सबको उनका सम्मान करना चाहिए। हर एक इंसान नहीं होता जो मिटाना चाहे, तो कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो रखना चाहते हैं उसको, लेकिन हम में से कुछ धूर्त और कुछ खुरापाती घर के मेंबर्स भी, और कोई भी ऐसा होता है कि नहीं जो उनको पढ़ना चाहता है कि अगर है ऐसा क्या सीक्रेट। हमें सम्मान करना चाहिए सबके सीक्रेट्स का। किसी के कुछ सीक्रेट्स होते हैं, आप जान के क्या कर लोगे, वो रखना चाहता है अपने साथ, उसको रखने दीजिए। लेकिन कभी-कभी व्यक्ति नहीं रख पाता क्योंकि जगह नहीं होती है, जिस कारण से वो पता नहीं कहां कहां रखता फिरता है, डिलीट कर देता है। तो this is what all the writer has told. ऐसा लग रहा है मेरी आप बीती मैं आपको बता रहा हूं, ऐसा नहीं है। तो समझ में आ गया होगा आपको, इधर से प्रॉपर समझ में आ गया होगा कि इस पैसेज में राइटर ने क्या-क्या लिखा है और क्या-क्या कहा है। यहां पे जो वोकैबुलरी है ये भी आपको समझ में आ गई होंगी, कौन-कौन सी वोकैबुलरी यूज हुई है। अब जल्दी से मैं एक क्वेश्चन रिवील करूंगा आपके लिए और आपको मुझे क्वेश्चंस के आंसर बताने हैं, राइट। सो ये है क्वेश्चन नंबर 1 आप सभी के सामने। पहले एक क्वेश्चन पढ़िए और देखिए इस क्वेश्चन को अच्छे से ध्यान से और मुझे बताएंगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए। Just read the question carefully. Come on everyone, I hope that you guys have done this one. यदि नहीं तो एक बार और अच्छे से पढ़ लें आप। चलिए, राइटर ने कहा आपके लिए the author arranged a safe place. Author ने, ऑथर जो है, लेखक जो है, उसने अरेंज किया एक safe place to keep the memories written by her, जो मेमोरीज उसकी बेटी के द्वारा लिखी गई थी, daughter of her daughter, because he, क्योंकि वह राइटर ने क्यों, यहां पे क्वेश्चन आपके लिए कि ऑथर जो है, राइटर जो है, उसने क्यों अरेंज किया, the author arranged a safe place, उसने सेफ प्लेस, एक सुरक्षित स्थान की आ, व्यवस्था की, टू कीप द मेमोरीज, क्या करने के लिए, मेमोरीज को रखने के लिए, रिटन बाय हर, उसकी बेटी के द्वारा जो लिखा गया था, मेमोरीज जो उसकी बेटी के द्वारा थी, जो लिखी गई थी किसी बुक में, तो उसने सोचा कि यार एक सेफ प्लेस का इंतजाम किया जाए जहां पे वो अपनी मेमोरीज को रख सके। क्योंकि वह राइटर ने क्यों किया ऐसा, because he thought that memory would be lost otherwise, कि मेमोरीज खो जाएंगी इसीलिए। Recognise the need for respecting the privacy of her daughter, क्योंकि वो जानता था कि किसी की प्राइवेसी की क्या रेस्पेक्ट होती है, वो चाहता था कि मेरी बेटी की जो प्राइवेसी है उसकी रेस्पेक्ट की जाए।
Decided that memories should not be read by strangers, उसने डिसाइड किया कि स्ट्रेंजर्स के द्वारा ये नहीं पढ़ी जानी चाहिए वरना घर का कुछ भेद मालूम पड़ जाएगा। या knew that the memories could fetch a lot of money, या फिर वो जानता था कि मेमोरीज जो है ना वो बहुत सारा रुपया फैच कर सकती हैं, ले सकती हैं, दिलवा सकती हैं। ऐसा कुछ है क्या? जी नहीं। पहली लाइन में लिखा है उसने हमें रेस्पेक्ट करनी चाहिए सभी की मेमोरीज की, तो इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा B, recognise the memories, recognise the need for respecting the privacy of her daughter. वो जानता था कि उसकी डॉटर की जो प्राइवेसी है उसकी रेस्पेक्ट करना कितना जरूरी है, क्योंकि हर एक इंसान की अपनी प्राइवेसी होती है। ठीक है, चलिए तो पहले क्वेश्चन का आंसर मुझे लिख के बताएंगे कितने लोग यहां पे हैं जिनका आंसर सही था। Please write it down on the comment box and let me know how many of you have chosen the right answer. Number second आप सभी के सामने, the author sister caused great agony. Author की जो बहन थी, कॉज्ड, उसने उत्पन्न किया बहुत बड़ी पीड़ा उसके लिए, बाय क्या करके। ऑथर की बहन ने, ऑथर ने अपनी एक स्टोरी बताई यहां पे, तो उसने बताया कि मेरी बहन ने क्या पीड़ा उत्पन्न कर दी मेरे लिए। Openly reciting the poems written by the author, जो ऑथर के द्वारा एक पोएम लिखी गई थी उसने सबके सामने वो पढ़ दी। डिस्कवर किया उसने ऑथर को was in habit of writing poems, कि भैया इसकी तो पोएम लिखने की आदत है, उसने सबके सामने बता दिया ये। उसको टीज किया उसकी गलतियों के लिए जो कि उसने पोएम्स में की थी, या उसको वार्निंग दी ऑथर को against writing any more poems, कि अब तुम्हें पोएम्स नहीं लिखनी, बाकी सब बकवास है। केवल और केवल ए इसका सही आंसर है, क्योंकि साफ साफ कह रहा है राइटर कि मेरी बहन ने सबके सामने ओपनली वो पढ़ दी। यहां पे दे रखा था ना, my sister discovered I was writing poems and began to tease me by chanting them in public. उसने पब्लिक में ये पोएम पढ़ दी जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा, मैं उन पोएम्स को अपने साथ रखना चाहता था लेकिन उसने सबके सामने पढ़ दी, इसलिए दोस्तों A is the right answer. चलो number next, no place in the house seemed secure. घर में कोई भी स्थान ऐसा नहीं था जो कि सिक्योर हो, ऐसा कोई भी स्थान नहीं दिखता था। Enough to keep the notebook, कि भाई उसको हम नोटबुक को हम एक स्थान पर रख सकें, ऐसा कोई भी पर्याप्त सेफ प्लेस नहीं था पोएम्स को रखने के लिए। सो द ऑथर, इसीलिए ऑथर ने क्या किया, kept it in a bureau drawer, उसने ब्यूरो ड्रॉर में रखा। जी नहीं, ये तो उसने बेटी के लिए इंतजाम करने की कोशिश की थी। Kept in a box with a key, ये भी उसने बेटी के लिए कोशिश की थी। Carried it inside the trousers, हाँ ये उसने अपने लिए कोशिश की थी क्योंकि उसको लगा कि घर में कोई भी प्लेस ऐसा नहीं है जहां पे कि किताब रख ली जाए, वो पोएम की बुक रख ली जाए, तो उसने ट्राउजर में रखने की कोशिश की जिससे कि उसका इलास्टिक जो है वो टूट गया था। तो सी जो है इसका सही आंसर है। Threw it at the feet of the enemy, या उसने फेंक दी डर के मारे कि नहीं नहीं हैंड्स अप, आप ले लो इस बुक को यार, मेरी जान छोड़ दो, ऐसा भी नहीं था। तो D, A and B they all are wrong except.
ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पोएम्स की बात हुई है और पोएम्स कौन लिखता था? राइटर लिखता था, तो इसीलिए उसने अपने ट्राउजर में छुपाई थी वो बुक। चलिए नंबर फोर, क्वेश्चन काफी बड़ा है, बड़ा मतलब क्वेश्चन छोटा है लेकिन इसकी जो राइटिंग है वो बहुत बड़ी है। चैंटिंग का सिनोनिम पूछा गया था आपसे कि चैंट, तो चैंट वर्ड जो यूज हुआ था आपको ध्यान हो कि उसकी बहन सबके सामने चैंट करने लग गई, पढ़ने लग गई उसकी पोएम को। तो चैंट करने का मतलब है पढ़ना, और पढ़ने की यहां पे ना तो डिमॉन्स्ट्रेटिव होती है ना फर्वेंट। फर्वेंट का मतलब होता है जोशीला, डिमॉन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है एक्सप्रेसिव, एक्सप्रेशन लेस जिसके अंदर कोई एक्सप्रेशन ही नहीं है। सही आंसर होगा डी, रिसाइट करना। और रिसाइट का मतलब क्या होता है? किसी भी चीज को पढ़ना। जब आप पढ़ते हैं किसी भी चीज को, यही कहलाता है रिसाइट करना। आप रिसाइट कर रहे हैं पोएम को, आप पढ़ रहे हैं पोएम को। चलो number five and the last. जी हां, आज के पैसेज में केवल पांच क्वेश्चन है, लेकिन पांच में से पांच किसके मार्क्स आएंगे ये आप लोग मुझे बताएंगे। How many of you have gained five out of five? आपसे कहा गया है कि डेस्परेटली जो वर्ड है इसका सही सिनोनिम क्या होगा। डेस्परेटली वर्ड का सही सिनोनिम क्या होना चाहिए? स्लाइटली, स्लाइटली का मतलब होता है हल्के से, जी नहीं। नेग्लिजिबली, किसी भी चीज को नेग्लिजेंट कर देना, बिल्कुल नहीं। शून्य। समवॉट, कुछ कुछ नहीं। थंपिंगली, जी हां exactly, D is the right answer. फिर से क्यों? क्योंकि भैया डेस्परेट का मतलब होता है बहुत ज्यादा ही इच्छा, इच्छा रखना, बहुत ज्यादा इच्छुक होना, और थंपिंगली का मतलब होता है बहुत जोश में होना, बहुत आकांक्षा रखना किसी भी चीज की, इसीलिए D is the right answer. ठीक है, तो ये थे आज के पांच क्वेश्चन। मैं आशा करता हूं कि आप सबको क्लियर हुए होंगे। यदि क्लियर हुए हैं तो मुझे जरूर बताएं, और please write it down how many of you got five out of five. उनके लिए मेरे पास है एक इनाम and I will give you the gift. यदि आपके पांच में से पांच सही है, लेकिन कसम है सही बताना, गलत मत बताना। चलिए फिनिश करते हैं पैसेज की क्लास। दोस्तों हम लोग लेते रहेंगे समय समय पर, क्योंकि पैसेज हम सबके लिए इंपॉर्टेंट है और ये मार्क्स गेन कराते हैं। यदि आप ये नहीं करके आएंगे ना तो गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए इसकी प्रैक्टिस जरूर करें। डेली एक पैसेज लगाएं। बाकी मैं आपको यहां पे एक अच्छे एडवांस, आज बिगनिंग है पैसेज की, इन फ्यूचर मैं एडवांस लेवल के पैसेज आपको करवाऊंगा। That's it for today, take care of yourself. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए don't forget to miss me, stay happy, stay healthy and stay hungry. Thank you दोस्तों, नमस्कार।